इन सब ने शायद यही किया था, लेकिन आज की ऑडियंस थोड़ी अनफॉरगिविंग है।
कि उन पर क्या बीती, उनके माँ बाप पर क्या बीती, उन भाई, उनके भाइयों बहनों के साथ क्या हुआ। तो मैं इतना नम हो गया था कि मैं एक शब्द नहीं बोल पाया वो सब सुनने के बाद।
यार बड़ा मुश्किल हो जाता है जब इतिहास की बात शुरू हो जाती है ना, और यहां तो दो टाइप का इतिहास है। एक पिक्चर इतिहास की बात कर रही है और दूसरा बॉक्स ऑफिस पर इतिहास रचा जा रहा है। Darshan Kumar, you are a revelation. I have known you for as a performer for so many years. एक तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं बताऊं यार, बॉडी अभी तक तुम्हारी वैसी की वैसी है भाई। You know जब लोग बोलते हैं you know how actors need to keep changing themselves, कैसे इस you know fantastic performer ने बिना अपने आप को ज्यादा चेंज किए हुए ऐसा सिक्स मारा है। So congratulations brother, the Kashmir Files is a blockbuster, A T B B जैसे बोलते हैं, all time blockbuster. Thank you so much studio में थोड़ा टाइम निकालने के लिए यार।
Thank you so much, thank you so much for having me.
भाई ये एक ऐसी पिक्चर हो जाती है जहां पे you know when you are doing the picture तुम्हें पता होता है कि यार ये तो बड़े क्वेश्चंस रेस करेगी।
जी।
क्या उस समय में सबसे पहले तो आप कोविड से डील कर रहे हो, उसके बाद आप सोच रहे हो क्या थिएटर में रिलीज हो पाएगी कि नहीं, फिर आपको लगता है क्या ऐसी पिक्चर को हमें सिर्फ ओटीटी पर दिखानी चाहिए, फिर बड़े पर्दे पर जब आती है so many questions are asked. तो आपको जब ये पिक्चर कर रहे थे, I know actor इतना सोचता नहीं इसके बारे में, बट फिर भी कई बार ऐसा लग रहा था कि यार मैं अच्छा परफॉर्मेंस दे दिया क्योंकि तुम्हारा चल रहा था, क्या लोग देखेंगे कि नहीं, ये था सवाल।
जी। जी। जब मैंने पहली बार स्क्रिप्ट पढ़ी थी तो मेरे रोंगटे खड़े हो गए थे। उससे पहले मुझे कुछ वीडियोस दिखाए गए थे जो विवेक जी ने और पल्लवी जी ने पूरे वर्ल्ड में घूमकर जो 700 से भी ज़्यादा फैमिलीज़ थी, फर्स्ट जनरेशन विक्टिम्स, उनके साथ मिलकर वो वीडियो रिकॉर्ड किए थे उन्होंने कि उन पर क्या बीती, उनके माँ बाप पर क्या बीती, उन भाई, उनके भाइयों बहनों के साथ क्या हुआ। तो मैं इतना नम हो गया था कि मैं एक शब्द नहीं बोल पाया वो सब सुनने के बाद। विवेक जी समझ गए थे, उन्होंने कहा कि आप एक काम कीजिए, स्क्रिप्ट ले जाइए और ये स्क्रिप्ट पढ़िए और बताना आप इस कैरेक्टर को, इस जो हम कृष्णा पंडित सोच रहे हैं आपको एज ए लीड लेना इस फिल्म में, इसको करना चाहोगे कि नहीं करना चाहोगे। मैंने कहा ठीक है सर। और जब मैंने स्क्रिप्ट पढ़ी तो मैंने, मुझे याद है मैंने एक घुट पानी भी नहीं पिया होगा बीच में, और जो जो मैंने वीडियोज़ में देखा, एक एक डायलॉग, एक एक इंसिडेंट जो उन्होंने बताया था वो स्क्रिप्ट के अंदर सर ने बहुत खूबसूरती से पिरो दिया था। तो मुझे उम्मीद थी कि क्योंकि ये फिल्म बहुत दिल से बनाई गई है कि ऑडियंस ज़रूर देखेगी, लेकिन इस तरह का सैलाब आ जाएगा। <laughs>
हाँ भाई, सैलाब ये सुनामी तो किसी ने नहीं सोचा था।
यस,
सैलाब तो खैर अलग बात है भाई, बट तुम्हारे करियर के लिए I am so happy because मुझे ऐसा लगता है कि बहुत सारे फुट सोल्जर्स होते हैं हमारे बॉलीवुड इंडस्ट्री के, जो आते हैं अपना नाम बनाते हैं। तुमने बड़ी बड़ी फिल्मों में काम किया, you know I remember when I saw you with Priyanka also, and तब भी तुमने बहुत अपना नाम बनाया।
मैं
Raj D K speaks very highly of you also as a director. But क्या होता है ना, you keep waiting for the opportunity. और क्या होता है यहाँ पे, जैसे कि ये भी डिस्कशन हुई थी इस पिक्चर के लिए कि यहाँ पे बड़े नाम नहीं थे। This was very big question.
ji बिल्कुल जी।
तो यहाँ पे आप जब एक हीरो का रोल करते हैं, यहाँ पे yes Anupam sir very well known actor, but can it sell the film, we are not sure.
ji.
मैं लिख के ये बोल रहा था, we are all in the media, शायद अगर आप प्रेस कॉन्सर्ट डालते तो 20 लोग या 50 लोग आते, आज 5000 आएंगे, राइट? तो ये एक विंडिकेशन भी होती है ना, तुम्हें एक वो होता है ना, अब बताओ ये ये हुआ कि नहीं, एक एक्टर में होता है ना।
जी जी।
And as for a film and it's done finally, because इतना वो it's like Olympics, 4 साल की आप तैयारी कर रहे हो, पहले बोलते हैं कोई नहीं आएगा देखने के लिए, फिर सडनली आप वहां पे जाके आप मेडल जीत रहे होते हो और फिर लोग के आंसू आ जाते हैं।
जी। जी। हाँ, एक्चुअली जैसे आपने कहा मेडल जीतना, तो ये एक दिन की मेहनत नहीं है, ये मेरे सालों का जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है।
ये आपके साथ हुआ? बिल्कुल,
मुझे पंद्रह साल हो गए हैं थिएटर करते हुए, और जैसा आपने बताया कि मेरी फिल्म टचवुड फॉर्चुनेटली और अनफॉर्चुनेटली जो भी, मतलब मैं सौभाग्यशाली हूँ कि बहुत बहुत तारीफ़ मिली मुझे हर कैरेक्टर के लिए, लेकिन ये हुआ कि उसी तरह के रोल मिलने लगे।
यस
मैरी कॉम के बाद अच्छा हस्बैंड या फिर डिसेंट बॉय या फिर एन एस टेन में इतनी तारीफ़ हुई कि विलन्स की लाइन लग गई।
यस
तो हर, अब जैसे आश्रम का बहुत बड़ा एग्जाम्पल मैं दे सकता हूँ, उजागर सिंह।
यस
सो उजागर सिंह के बाद मैं आपको गिन के बता सकता हूँ कि मुझे कम से कम डेढ़ सौ से ज़्यादा प्रोजेक्ट आए मुझे लीड और पैरेलल लीड और वेब सीरीज़ कॉप प्ले करने के लिए।
अच्छा,
सो मैं मैंने नहीं किया। तो ये मैं कह सकता हूँ कि
बट ये ये दर्शन, ये ना करना भी बहुत बड़ी बात होती है, क्योंकि यहाँ पे आप फिर पैसा कमाना शुरू करते हैं, है ना।
जी।
सो वी ऑल नो क्या होता है, आप अपनी जगह बनाने की कोशिश कर रहे हैं, आप नाम और फेम कमाने की कोशिश कर रहे हैं, और जब ये आता है तब आप बोलते हो यार ये सिर्फ ये नहीं करना चाहता मैं।
जी। जी।
और ये जो इससे पहले सितारे आए थे, शाहरुख खान, सलमान सर, ये सारे, इन सब ने शायद यही किया था, लेकिन आज की ऑडियंस थोड़ी अनफॉरगिविंग है, तो ना करना पड़ता है मनी को, टेलीविजन एक्टर्स को भी ना करना पड़ता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ये डिसीजन कैसे लिया जाता है यार?
एक्चुअली जब भी मैं कोई स्क्रिप्ट देखता हूँ या चूज़ करता हूँ तो सोचता हूँ कि मैं यहाँ क्यों आया था, मैं क्या करने आया था, मैं एक्टर बनने के लिए आया था, पैसे कमाने के लिए नहीं। और मैं हमेशा बिलीव करता हूँ कि जब आप अ, सरस्वती माता की पूजा करते हैं तो लक्ष्मी माता अपने आप आ जाती हैं। <laughs> सो <laughs> जी, यस यस यस।
हम्म, ये तो विवेक सर बहुत बोल रहे होंगे, लक्ष्मी माता नहीं, पूरा लक्ष्मी मंदिर आ गया मेरे घर पे।
सो उनकी ब्लेसिंग्स है। सो मैं मैं इसमें बिलीव करता हूँ कि अब कि मैं हर रोज़ हर दिन, ये मैंने अपने गुरु नसीर सर से सीखा है, मैंने उनको देखा है कि वो हर वक्त सिर्फ और सिर्फ अपने काम पर फोकस करते हैं। तो मैं भी कोशिश करता हूँ कि मेरी सुबह छः बजे स्टार्ट होती है और रात के ग्यारह बारह बजे तक मैं हर रोज़ कोशिश करता हूँ कि जितना टाइम हो सके अपनी एक्टिंग को, अपने क्राफ्ट को निखारने में, जैसे आपने कहा कि अपनी बॉडी पर काम करने पर, क्योंकि मैं जब मैंने पहली बार एज एक्ट वन ग्रुप में दिल्ली में जब मैंने ज्वाइन किया था तो वहाँ पर सबसे पहले हमें हमारे गुरु एन के शर्मा सर तीन से चार घंटे की फौजियों वाली ट्रेनिंग कराते थे।
वाह,
तो मैंने पूछा उनसे एक दिन कि मैंने कहा सर हम एक्टर बनने आए हैं यहाँ तो हम कमांडो बन जाएंगे। <laughs> सो <laughs> तो उन्होंने कहा कि एक्टर की बॉडी इतनी फ्लेक्सिबल होनी चाहिए कि वो पानी की तरह, कि वो किसी भी कैरेक्टर में ढलना हो तो वो ढल जाए। तो इसलिए मैं मेंटेन करता हूँ बीच में अपनी बॉडी वेट को, ताकि मुझे अगर बढ़ाना हो तो मैं बढ़ा भी लूँ और घटाना हो तो घटा भी लूँ। तो जैसे इस रोल के लिए भी मैंने 20 दिन के अंदर बारह बारह के जी वेट कम किया था।
वो तो दिख रहा था बिकॉज वो एक्चुअली क्या है कि कॉलेज का इनोसेंस की ज़रूरत थी।
जी। जी।
और इस पिक्चर की बात मैं मैं कई बार लोगों को क्यों uh, समझाने की कोशिश करता हूँ they don't know the actor and the person behind all the struggle that has gone through and you know it's so beautiful to see कि क्या अब जो तुम्हें सक्सेस मिल रहा है and you deserve every bit of it you have tried very hard bro and I know how much you put in there I know so many ADs जिन्होंने बोला कि यार ये टाइम पर ऑलवेज पहुंचते थे कई बार इनको रुकना पड़ता था कई बार पिक्चर डिले हो रही है ये हो रही है so this is your time but in this film also I think कि the Kashmir Files is not for me about Anupam sir it is not for me about the subject only मैं एज ए मैं तो हर एक पिक्चर देखता हूँ मैं पिक्चर एज ए पिक्चर देख रहा हूँ।
ji. Thank you so much. Ji.
यहाँ पे अगर आपकी इनोसेंस नहीं आती तो मुझे फील नहीं होता करंट वर्ल्ड की जनरेशन जो इतनी कंफ्यूज्ड है। मैं आज भी आपको बता रहा हूं कि हम सब ने कश्मीरी पंडित्स के बारे में इस पिक्चर के बाद विकीपीडिया पर पढ़ना शुरू किया है। ये लिख के दे रहा हूं मैं।
जी।
जो लोगों को पता है मैं लीव द पॉलिटिक्स असाइड लेकिन एज ए एक्टर आपका जो रोल था कंफ्यूज्ड यूथ प्ले करना बहुत ही मुश्किल था ये।
जी। जी।
प्लस लीनियरली आपने शूट नहीं की होगी। लीनियरली का मतलब ये होता है एक सीन के बाद एक सीन नहीं।
नहीं।
तो कैसे इसको मेंटेन रखा? बिकॉज इट वाज वेरी कभी आप इस तरफ जा रहे हो कभी उस तरफ जा रहे हो।
जी।
It is very difficult
जी। जी। Thank you so much. मुझे uh, मेरी स्पीच सुन के लोगों को गूज बम्स आए, मुझे आपकी बात सुनकर आ रहे हैं, पर thank you for your kind words.
बिल्कुल भाई
हमें एक्टर का, with all due respect to all the professions, मुझे लगता है एक्टिंग सबसे डिफिकल्ट जॉब है इन दिस वर्ल्ड, क्योंकि इसमें आपकी फिजिकल, मेंटल, इमोशनल सारी स्ट्रेंथ चाहिए होती हैं आपको कैरेक्टर के, you know उसमें कैरेक्टर में जाने के लिए, उसे डेवलप करने के लिए। तो मैं हर रोज़ मेरी कुछ एक्सरसाइजेज हैं, जैसे आप लोग रियाज़ करते हैं, हर हर प्रोफेशनल रियाज़ करता है, वैसे ही हमें हर रोज़ रियाज़ करना होता है।
जी जी
तो मैं हर रोज़ दो घंटा इमेजिनेशन की एक्सरसाइजेज करता हूँ, उन पर काम करता हूँ। चाहे मैं रात को दो बजे भी आऊँ तो मैं दो से चार कर कर ही सोऊंगा, चाहे मैं दो घंटा कम सोऊं, लेकिन मुझे वो करना ही है, क्योंकि वो वो इंपॉर्टेंट है, वो फिर आपके काम आता है क्राफ्ट में घुसने के लिए। तो जैसे बता आपने बताया कि वो मेंटेन करनी थी, तो मैं मेथड एक्टर हूँ, मैं कोशिश करता हूँ कि जो जो सीन से सीन में तो मैं सिर्फ जीने की कोशिश करता हूँ सीन को, उसके अलावा उसके पहले क्या हुआ है, क्योंकि यहाँ आने से पहले भी मैं दस चीज़ें फ़ोन अटेंड किए होंगे, पता नहीं क्या क्या हुआ होगा, तो मैं यहाँ आपके पास पहुँचा हूँ।
ऑफ कोर्स यस
तो ऐसे ही वो सीन में घुसने से पहले कैरेक्टर के साथ बहुत कुछ गुजर चुका होता है, और मैं कोशिश करता हूँ कि उसके बचपन से उसका, उसके साथ वो उसकी स्टोरी लाइन बनाता हूँ उसकी, कि उसके पास क्या बीती, वो इस तरह का है तो क्यों है।
एक स्टोरी लाइन बनाते हो एक्चुअली पिक्चर की ओपनिंग सीन्स में ही ऐसी कुछ था। तुम्हारी ही चर्चा हो रही थी इसको ये नहीं बताना उसको वो नहीं बताना है।
जी। जी।
एक्सोडस नहीं बोलना है जेनोसाइड बोलना है।
जी।
तो ये एक स्टोरी अलग से बन ही रही थी वहां पे
जी जी। तो वैसे ही सारी स्टोरीज बनानी होती हैं, तो तब जाके फिर वो बहुत रियल जोन पे आ जाता है। तो वो और इसकी कृष्णा पंडित को डिफरेंट डिफरेंट नैरेटिव्स भी मिलते हैं फिल्म के अंदर। जैसे आप जानते हो मेरे दादाजी anupam kher सर प्ले कर रहे हैं, तो वो एक नैरेटिव देते हैं क्योंकि क्योंकि वो पीड़ित हैं।
यस
और राधिका मैम जो पल्लवी जी प्ले कर रही हैं, तो वो, अ, एक अलग नैरेटिव रखती हैं।
pallavi joshi, यस यस,
तो ये कन्फ्यूजन के लिए मैं दोनों साइड के वीडियोस देख रहा था, जो नारे लगे थे जो कॉलेजेस में, जो धरने रखे गए थे, वो सारे मैंने वीडियोस देखे और उनको मैंने जज नहीं किया, सिर्फ मैंने उनको देखा।
अच्छा, करेक्ट। ये बहुत मुश्किल है बिकॉज तुम एक रियल लाइफ इवेंट देख रहे हो, यू नो, ये काल्पनिक नहीं है।
जी जी जी
इनफैक्ट ये एक एक्टर के लिए बड़ा मुश्किल होता है because this was like a bordering on docu drama, very difficult to play this kind of role and yet be you represented society, you are not a person.
ji ji
बाकी बहुत सारे लोग पर्सन्स को प्ले कर रहे थे, सोसाइटी का एक, एक, एक झलक दिखवाना बहुत मुश्किल होता है।
जी जी
That is how I feel कि शायद आपने बहुत एक्स्ट्रा काम करना पड़ा था आपको, क्योंकि आपका एक कैरेक्टर नहीं था इसमें।
बिल्कुल। बहुत एक्चुअली जब मैंने स्क्रिप्ट पढ़ी तो मैंने सर से डिस्कस किया था, विवेक जी से, कि सर जब मैं पूरी स्क्रिप्ट पढ़ रहा था तो मुझे लग रहा है कृष्णा पंडित ऑडियंस है।
यस, टोटली, टोटली।
जहाँ जहाँ कृष्णा पंडित जो भी सवाल का हल ढूंढने की कोशिश करता है वो ऑडियंस भी ढूंढ रही है। ऐसे ही नैरेटिव्स डिफरेंट डिफरेंट तरीके के ऑडियंस के सामने रखे जाते हैं और लोगों के सामने रखे जाते हैं। वो बात अलग है कि हम दस बार सोचते हैं किसी भी कंक्लूजन पे आने से पहले, लेकिन सच्चाई फिर भी हमारे सामने कभी आती नहीं है, वो हमेशा छुपी हुई होती है। तो
वो तो आज भी छुपी रहेगी। Reality is what you see. और उसमें क्या है ना, दो साइड तो होते नहीं है, वही और बोलते हैं ना, एक सच्चाई होती है, एक झूठ होती है और आपका सच होता है एक।
बिल्कुल जी, बहुत अच्छा बोला आपने।
ये तीन, तीन चीजें होती है।
जी
हाँ, ये, ये बिल्कुल, और ये पंडित लोग ही जानते होंगे, लेकिन ये सच तो है कि I think you surpassed yourself performance wise. इसमें क्या होता है, एक एक्टर को पता होता है, जैसे कि आपने क्रिकेट मैच खेल रहे हो, जो इंडिया पाकिस्तान के साथ खेलता है ना, तो एक अलग लेवल का परफॉर्मेंस रहता है। यहाँ पे आपको पता है कि बहुत स्ट्रांग दिग्गज कैरेक्टर्स हैं रियल लाइफ में, अनुपम सर, मिथुन सर, पल्लवी मैम, सारे हैं स्ट्रांग, और उसमें आपका फिनाले है, तो थोड़ा सा वो नर्वसनेस होती है।
जी जी।
मैंने तुम्हें कभी नर्वस नहीं देखा है।
नहीं, जो मैंने ऐसे जैसे बताया आपने, अ, क्रिकेट की बात की, तो ऐसे ही हर रोज़ मैं नेट प्रैक्टिस करता हूँ। <laughs> जो मैंने बताया कि मैं रियाज करता हूँ, तो मैं उस वक्त भूल जाता हूँ जब मैं परफॉर्म कर रहा होता हूँ कि मेरे सामने कौन है। मैं, मेरे सामने सिर्फ कैरेक्टर्स होते हैं और मैं, मैं भी खुद एक कैरेक्टर होता हूँ। तो उस वक्त कोशिश करता हूँ कि सिर्फ उस कैरेक्टर को जी लूँ और उस मोमेंट को जी लूँ जो उसके ऊपर बीत रही है या जो उस सीन में कहना चाह रहा है।
बट तूने तो सीरियल से भी लंबा कर दिया। पता है सीरियल में होता था बारह पेज का डायलॉग चल रहा है, हैं?
<laughs> जी, जी।
मैंने किए ना यहाँ पे, और आधे भूल जाते थे, लेकिन उसमें भी close and you know master में होता था।
हाँ, हाँ जी।
यहाँ पे तो it was a very difficult part, because इसमें भी बहुत उतार चढ़ाव है।
जी।
तुम्हारा एक कंक्लूजन नहीं है स्पीच में, तुम एक कहानी सुना रहे हो, एक, जैसे इसका सारांश आ रहा है।
हम्म,
अगर मैं पूरी पिक्चर मिस कर ली और सिर्फ आपका अगर दस मिनट का डायलॉग देख लिया, I will still understand the movie, which was the, the brilliance.
जी।
यहाँ पे vivek agnihotri साहब का मैं, uh, I mean I would say fantastic script in this way, क्योंकि पूरा सारांश इसमें आया।
yes, बिल्कुल।
तो कितना समय लगा है इसके लिए?
एक्चुअली मैं उस सीन को जब मैंने पहली बार पढ़ा स्क्रिप्ट में तो मैं बहुत एक्साइटेड हो गया उसको लेकर, क्योंकि हमारे महान देश की जो आ, मतलब उपलब्धियां हैं चाहे या, या जो हिस्ट्री है वो उसमें लिखी हुई थी, जो मुझे भी नहीं पता था उससे पहले, क्योंकि विवेक सर ने बहुत खूबसूरती से उसे लिखा था।
ऑफ कोर्स
तो और मैं उसको नर्वस भी था साथ में ही, क्योंकि मुझे लग रहा था ये तेरह पेज का सीन है जो अभी फिल्म में पंद्रह मिनट रखा गया है और वैसे पच्चीस मिनट का मैंने शूट किया था वो। तो मैंने सर को बोला कि सर मैं इसे वन टेक में करना चाहता हूँ। तो सर वो सर एकदम से चौंक गए, बोले ये बहुत मुश्किल है और इसमें बहुत सारे नाम भी हैं, उनकी उपलब्धियां भी हैं, कैसे करोगे? मैंने कहा सर मैं ट्राई करूँगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ मैं दिल से बोलूँ और ऑडियंस के दिल तक पहुँचे। तो उन्होंने कहा तुम चिंता मत करो, मैंने इसके लिए दो से तीन दिन रखे हुए हैं, हम तुम सिर्फ इसको अपने अपने हिसाब से पैचेस में तोड़ते रहो और जहाँ जहाँ आपको लगे अलग मूड चेंज करना है तो मैं उस हिसाब से शूट करता रहूँगा अलग अलग एंगल से।
तोड़ते रहो, हाँ,
तो लास्ट तक यही बात चलती रही और मैंने इसको हज़ार तरीके से सोचा। जब मैं थिएटर से हूँ तो मुझे लगा कि मैं प्रॉप्स कुछ लेकर आता हूँ तो ऑडियंस को मैं बांध कर रख सकता हूँ, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है जब भी थोड़ा सा भी लंबा डायलॉग हो जाता है तो ऑडियंस अपना फ़ोन उठा लेती है और सोचती है बहुत पका रहे हैं या बहुत लंबा चल रहा है या ड्रैग हो रहा है।
ऑब्वियसली, ऑफ कोर्स, यस।
तो मुझे इसका बहुत डर था। फिर मैं इस कैरेक्टर को जीता गया, जो मैंने बताया वीडियोस देखता गया और जो जो मैंने बोला, एक एक लाइन जो मैंने बोली उसकी मैंने पूरी हिस्ट्री निकाल ली, उस पर काम किया। जैसे मैंने ललेश्वरी के वाक को सुना तो मैंने सारे वाक सुने उनके हर रोज़, मुझे अभी भी गूज बम्स आ रहे हैं। मैंने ललितादित्य के शौर्य पराक्रम को पढ़ा कि उन्होंने क्या क्या किया था।
और you know यहाँ पे मैं टोकना चाहता हूँ, ये आज जो 200, 300, 400 करोड़ आप जो बोल रहे हो ना, ये तब नहीं था।
नहीं था
That time this film probably did not have such a bright future.
जी।
तो तब भी ये इतना कर रहे थे। तो सोचो, this is how you must be very careful. जो भी लोग सुन रहे हैं, अगर आप परफॉर्मेंस है के बारे में सोच रहे हैं, आप एंड रिजल्ट और जितना ग्रैंड होता है ना उसके हिसाब से नहीं परफॉर्मेंस करते हैं या फिर प्रिपरेशन करते हैं। ये देख, सच्चाई से ये प्रिपरेशन कर रहे थे, तभी आज ये फल मिल रहा है आपको।
Thank you so much जी। तो फिर वो मैंने वही किया कि उसको सब चीज़ को मैंने जाना और अपने सब कॉन्शियस में रखा, और मुझे लगा कि मुझे किसी प्रॉप्स की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि कृष्णा पंडित इतना कुछ सुन चुका है, इतना कुछ पढ़ चुका है, कृष्णा पंडित ने इतना कुछ जान लिया है, सिर्फ दिल से बोलेगा वो लोगों के दिलों को छुएगा। और मैंने वो वन टेक में किया, twenty five minutes.
अरे but bro, it was the crowning glory.
Thank you.
और मुझे लगता है कि अगर पिक्चर 300 करोड़ तो मेरे ख्याल से कमाई लेगी, 100 करोड़ तो तुम्हारे हिस्से में आने चाहिए।
आपके मुंह में घी शक्कर।
<laughs> अरे <laughs> अरे वो क्या, वो तो गिन रहे होंगे, वो सुन नहीं रहे हैं, वो गिन रहे होंगे।
विवेक, विवेक सर आप सुन रहे हो ना? बिल्कुल।
नाउ टेल मी, इसके बाद क्या आता है? इसी again this very strong film, strong emotion, strong reactions.
अब कास्टिंग एजेंट्स का क्या सिचुएशन चेंज हो जाता है? अब अब एक सिचुएशन ऐसा आता है जब okay I don't need to say anything right now at least तो अब क्या अलग टाइप का कोई फोन आ रहा है?
जी जी जी।
अभी तुम्हें कॉमेडी का फोन आया क्या कोई?
एक्चुअली मैंने बहुत सारे प्लेस किए हैं कॉमेडी के, लेकिन अभी तक जब तक वो हमारी ऑडी हमारी फिल्म इंडस्ट्री का ये है कि जब तक आप वैसा काम करके नहीं दिखा दोगे तब तक आपको वो वैसे काम नहीं मिलते, तो आप सर्कल में घूमते रहते हो।
ओके,
तो वैसा तो नहीं आया, लेकिन अभी फ़ोन्स बहुत आ रहे हैं, रात के दो दो बजे आ रहे हैं सब ए लिस्टेड डायरेक्टर्स के।
ऑफ कोर्स,
वो रात के लेट नाइट शो देखकर अपने आप को रोक नहीं पाते हैं, मुझे फ़ोन करते हैं कि आप, और ये जैसे आपने अप्रिशिएट किया ऐसे ही अप्रिशिएट करते हैं।
यस
और इससे पहले ये था कि मैं जितने भी, जैसे मेरे काम की सराहना होती थी, तो मैं जितने भी ए लिस्टर्स, नाम नहीं लेना चाहूँगा, बहुत सारे डायरेक्टर्स हैं जो मेरे साथ फिल्म बनाना चाह रहे थे, वो अपने किसी कैरेक्टर के लिए बुलाते थे, लेकिन कहते थे मैं तुम्हें इस फिल्म में तुम ही जस्टिफाई कर सकते हो उस लीड रोल को, या इस मेरे पास ये भी प्रोजेक्ट है, ये भी है, पर प्रोड्यूसर्स को नंबर्स चाहिए बॉक्स ऑफिस पर।
जी, बिल्कुल करेक्ट, माउंटिंग, मैं इस फिल्म को इस एक्टर की माउंटिंग पर नहीं कर सकता, अभी अभी हो जाएगा सर।
जी, तो थैंक यू सो मच।
हाँ,
तो अभी चीज़ें चेंज हो रही हैं और ऑलरेडी बड़े बड़े मतलब ए लिस्टेड डायरेक्टर्स मुझे अप्रोच कर रहे हैं अच्छी फिल्मों के लिए। तो अभी मैं बिकॉज ऑफ प्रमोशंस मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ स्क्रिप्ट, लेकिन फिंगर्स क्रॉस।
नो नो इट्स brilliant. और यहाँ पे पता है, I want to also tell people, बहुत सारे लोगों ने मुझे बताया था कि भाई उरी ने भी बहुत अच्छा बिजनेस किया, Vicky was very good in Uri, but at that point of time a lot of things were there that helped that film make that kind of money.
या
Action था, फाइटिंग थी, बहुत सारे लोग थे। यहाँ पे purely performance driven film and now you are reaping the benefit, so congratulations. मैं तो यार इंडस्ट्री का बहुत आई गेट वेरी एक्साइटेड जब जैसे अगर आपकी पिक्चर बिजनेस बनाएगी और बहुत सारे ऐसे लोगों को काम मिलेगा जो शायद पहले यू नो वो इग्नोर्ड, और हम लोग चाहते, we all know the reality कितनी फाइट करनी पड़ती है।
thank you जी,
और अब मैं देखना चाहता हूँ कि भैया you should just be alone on a poster, अकेले,
<laughs> thank you. <laughs> आपके मुंह में घी शक्कर।
बिल्कुल, तब आप वो फोटो लेके सब जगह डाल देना।
<laughs> थैंक यू सो मच.
मेरे, मेरे को लगता है आज भी पोस्टर में देख के मजा आता है क्या?
जी बिल्कुल, क्योंकि जब थिएटर में स्टार्ट किया था, जब अब काम करना शुरू किया था, तो हमेशा से यही एक सपना रहा कि आपके होर्डिंग्स लगे, आपका फोटो हो उस पर, तो बड़ा अच्छा लगता है।
बहुत ना, हाँ करेक्ट। <laughs> पिक्चर कैसे चले वो फर्क नहीं पड़ता, होर्डिंग लगना चाहिए।
नहीं, मैं मेरा थोड़ा उल्टा है, मैं पहले कोशिश करता हूँ कि मेरी फिल्म चले, क्योंकि फिल्म चलेगी, मेरा कैरेक्टर चलेगा, सो इंडस्ट्री को भी फ़ायदा होगा, मुझे भी फ़ायदा होगा। तो मैं मैं उल्ट दुआ करता हूँ कि मुझे पता है कि एक बार फिल्म चल गई तो पोस्टर लोग अपने घर पे भी लगाएंगे।
करेक्ट। और एक आखिरी सवाल जो बहुत जरूरी सवाल है, मैं फाइनेंस का बंदा हूं, डॉक्टर जे डॉट अस्थाना बमन ईरानी साहब ने प्ले किया था, इस फॉर फ्यू रुपीज प्ले किया था।
जी
पिक्चर बहुत सुपरहिट हो गई थी। विधु विनोद चोपड़ा साहब ने उनको स्टूडियो बुलाया, ऑफिस, बोला कि सुनो आपने बहुत बढ़िया काम किया है, आप बहुत कम पैसे दे दिए थे मैंने, ये लो एक बोनस चेक।
आप समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ?
हाँ जी पल्लवी मैम और विवेक जी आप सुन रहे हो ना ये बात मुझे हर, अभी मैं स्क्रीनिंग पे गया था एक, और वहाँ पर सारे बड़े टॉप क्लास सब अपने ए लिस्टेड डायरेक्टर्स प्रोड्यूसर्स थे, उन्होंने भी यही बात कही।
हाँ।
तो शायद अभी विवेक सर और पल्लवी जी बस ये सुन लें। <laughs> Thank you so much.
मैं और थोड़ी बातें कर रहा हूँ तो sir, yes, so we'll be waiting for that Darshan, but really a pleasure. It was pleasure was all mine to see performers reach their heights.
Thank you.
और अब आप जो चोटी तक पहुंच गए तो और ऊपर जाते रहना यार।
Thanks a ton.
Thank you.
Thanks a ton. Thanks a ton for your love and support भाई जी। Thank you.
Radio City.